नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इक्कीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये पढ़ाई कर रहे हैं, आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं, आगे सक्सेस के विषय में जानना चाहते हैं, नौकरी के विषय में जानना चाहते हैं, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन महत्वपूर्ण विषयों पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपके सारे ही प्रश्नों को हम सुनेंगे और चीज़ों को गहराई पूर्वक बताने का और समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि इनके हाथ पर ना रेखाओं का माया जाल है, और जब किसी व्यक्ति के हाथ पर रेखाओं का माया जाल होता है तो दो टाइप के कन्फ्यूजन्स मन में आते हैं, खास करके नेगेटिव कन्फ्यूजन्स ज़्यादा आते हैं। नेगेटिव कन्फ्यूजन्स की अगर मैं बात कर लूँ, क्या ये वरीड वाली अवस्था है, क्या ये बहुत गड़बड़ अवस्था है, या ये बहुत ही अच्छी अवस्था है। दो मेजर कन्फ्यूजन्स जातक को प्रायः देखने को मिलते हैं इस केस में। वो खुद भी इस प्रकार के कन्फ्यूजन्स में रहते हैं जब अटपटी रेखा, कोई संतुलित रेखा ज़्यादा ना हो तो। और दूसरा केस होता है, इस केस में कभी-कभी ये भी होता है कि ऐसे व्यक्ति पॉजिटिव वे में भी बातों को ले सकते हैं या फिर लिया जा सकता है, कोई ज्योतिषाचार्य इसको पॉजिटिव वे में ले सकते हैं। कब? जब इस पर कुछ पॉजिटिव अवस्था दिखे। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपके सारे ही प्रश्नों को हम गहराई पूर्वक सुनेंगे और साथ ही साथ आपके हाथ पर जितनी रेखाएं हैं, पहले तो उसमें हम थोड़ा सा भेदभाव जरूर करेंगे कि कौन सी पॉजिटिव रेखा है और कौन सी नेगेटिव रेखा है। उसके बाद हम निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि ये कितना नेगेटिव है और कितना पॉजिटिव है। लेकिन हमेशा याद रखना, कभी भी आपके हाथ पर अटपटी बहुत ज़्यादा रेखा दिख जाए ना, तो ये आपको कर सकती है परेशान। तो इस वीडियो को बड़े गौर से देखना, क्या पता ऐसे बहुत से लोग हों जिनके हाथ पर ऐसी अवस्था बनी हो और वो चिंतित हो, और वो चिंतित हो किसी कारणवश कि उनके हाथ पर गड़बड़ अवस्था और कुछ के ज़िंदगी पर तो अच्छी चीज़ें चल भी नहीं रही हो, और वो अपने जब हथेली को देख रहे हो तो काफ़ी चिंता वो महसूस कर रहे हो। तो आज के वीडियो उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो आइए सबसे पहले हम पॉजिटिव चीज़ को समझते हैं, क्योंकि रेखाओं का माया जाल इनके हथेली पर काफ़ी रेखाएं हैं, इसमें पॉजिटिव भी होगा नेगेटिव भी होगा। तो हम जजमेंट पर तभी पहुंचेंगे जब ज़्यादा पॉजिटिव होगा तो अच्छे फल आएंगे, अगर ज़्यादा नेगेटिव होगा तो ख़राब फल आएंगे। दो ही तरह की बात होती है।
तो अगर मैं पॉजिटिव चीज़ को दिखाऊं तो इनके हाथ पर ना ये पहले तो भाग्य रेखा में डिफरेंस को समझो, भाग्य रेखा और सूर्य रेखा में। ये एक अद्भुत सी इनकी भाग्य रेखा देख लो यहाँ पर से, ये एक अद्भुत सी भाग्य रेखा पतली है और ये इतनी बड़ी इनकी सूर्य रेखा है, इतनी बड़ी, जो कि बिल्कुल समान नहीं है। आगे भी सूर्य रेखा चल रही है बहुत ज़बरदस्त, और इस सूर्य रेखा पर कुछ स्टार, एक स्टार यहाँ देख लो, एक स्टार यहाँ देख लो, दो स्टार दिख गया आपको। इसके उपरांत यहाँ पर से एक भाग्य को सपोर्ट करने वाली रेखा है। तो ये तीन चीज़ आपने समझ लिया। ये भी कहीं ना कहीं आगे ये भाग्य रेखा के ही ब्रांचेस हैं जो कि कंप्लीटली इनके हथेली मुझे बता रही है। आगे भी भाग्य रेखा इनकी चल रही है, तो ये सारे भाग्य रेखा के ब्रांच है। को सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग भी बने, ये अवस्थाएं हैं। यहाँ पर से भी देख लो, ये एक जुपिटर की तरफ इनकी भाग्य रेखा जरूर जा रही है, पॉजिटिव अवस्था है। जीवन रेखा पर कुछ कुछ प्रगति का योग बनी है, जो लाइफ के, जो लाइफ में तरक्की को बताती है, प्रगति को बताती है। इसके उपरांत पॉजिटिविटी में ना जुपिटर पर इनके एक बढ़िया सा ट्रायंगल ये वाला दिखा, एक बढ़िया स्क्वायर दिखा इनके हाथ पर ये वाला कंप्लीटली। इसके उपरांत अगर पॉजिटिविटी देखो तो बुध पे खड़ी रेखा है, डेफिनेटली है, और आगे ये बुध रेखा भी बढ़ रही है यहाँ पर से, ये भी एक पॉजिटिव रेखा मानी जाती है। और इसके उपरांत सूर्य पर्वत के आसपास कुछ एक स्क्वायर दिख गया, यहाँ भी एक ट्रायंगल सी आकृति दिख गई, ये भी सूर्य रेखा के ब्रांचेस है जो कि एक पॉजिटिव सेंस में माना जाएगा। यहाँ से भी कुछ ब्रांचेस है। तो ऐसा नहीं कि इनके हाथ पर पॉजिटिविटी नहीं है, पॉजिटिविटी के अच्छे योग भी इनके हथेली मुझे बता रही है। इसके उपरांत एक बहुत ही बढ़िया मंगल रेखा जो कि ये पॉजिटिव रूप में कार्य कर रहा है, इसको हम पॉजिटिव रूप में मानना और समझना चाहेंगे। तो इनकी ये तो हो गई पॉजिटिविटी जो कि बिल्कुल ख़राब नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छी ही मानूंगा मैं, बहुत ज़्यादा इसको अच्छा ही माना जाएगा इस पॉजिटिव अवस्था को। तो ये तो होगी पहली चीज़। फिर एक भाग्य रेखा के ब्रांचेस यहाँ भी गए, ये भी गए। तो इस पॉजिटिविटी के संदर्भ में सूर्य रेखा बिल्कुल सामान्य नहीं है इनकी, आपकी सूर्य रेखा बिल्कुल सामान्य नहीं है और भाग्य रेखा भी बिल्कुल सामान्य नहीं है। तो दोनों अवस्थाओं को लेकर देखा जाए तो आगे, आगे आने वाले समय में कितनी भी नेगेटिविटी होना, कितनी भी नेगेटिविटी हो, तो आपको नौकरी की प्राप्ति होगी। हाँ, थोड़ा सा डिफरेंसेस यहाँ आ सकता है कि जैसे सूर्य रेखा है तो ये I S I P S बनाने वाली अवस्था है, अगर नेगेटिविटी ज़्यादा हुई तो ये आपको I S I P S ना भी बनाए, क्योंकि जैसे सूर्य पर अवस्थाएं हैं ये तो डेफिनेटली जातक को उच्च सफलता प्राप्त कराते हैं, उच्च पद पर आसीन करते हैं, उच्च पद हासिल करते हैं ऐसे व्यक्ति अपनी ज़िंदगी पर, ये तो कंफर्म है। लेकिन फिर वही बात है कि आपके हाथ पर नेगेटिविटी कितनी है, तो वो मैं आगे देखूंगा, क्योंकि मैं ये बात अगर कह रहा हूं तो हाथ पर नेगेटिविटी भी होगी। अगर मेरे द्वारा इस बात का डिस्कशन किया जा रहा है तो डेफिनेट रूप से हाथ पर नेगेटिविटी होगा, इसमें बिल्कुल संदेह नहीं है। तो मैं उसी बात को बताने का कोशिश कर रहा हूं।
तो आगे मैं अब विचार करता हूँ नेगेटिविटी पर। ये पॉजिटिविटी देखा, इस लाइंस को भी मैं नहीं हटाता, जितनी रेखा है ना, जिस जितने मैंने ड्रॉ करी है ना, उसको मैं नहीं हटाऊंगा, क्योंकि आपको देखने में बड़ी आसानी होगी। अब मैं यहीं पर से नेगेटिव कौन कौन सी अवस्था इनके हथेली पर है, क्या क्या नेगेटिव हो सकता है, उस विषय पर विचार करता हूँ। तो नेगेटिविटी में ना ये देखो राहु रेखा, परस्पर राहु रेखा का साथ, परस्पर राहु रेखा का कट साथ नहीं कट्स, ये कट्स इंडिकेट करता है जातक की जिंदगी में सर्टन परेशानी को, जिसका उपाय आपको बेहतर तरीके से करना चाहिए, वो बताऊंगा। और ये बचपन के ही आयु से कहीं ना कहीं सक्रिय था यहां पर से हल्का हल्का। आगे अगर मैं देखूं नेगेटिविटी, तो नेगेटिविटी में ना ये एक डिस्ट्रैक्टिव रेखा है, ये जितनी सूर्य पर रेखा है डिस्ट्रैक्टिव रेखा है, इसमें जातक डिस्ट्रैक्ट फील करते हैं, मन में नाना प्रकार के फ्लक्चुएशंस बने रहते हैं, किसी प्रकार की कामयाबी में जाते हैं तो उसमें गहराई पूर्वक सफलता नहीं मिल पाती, या उस कामयाबी को पाने हेतु ये गहराई पूर्वक मेहनत नहीं कर पाते, ये इस बात का परिचय कराती है। ये दो चीज़ देखा। इसके उपरांत ये एक डिस्टर्ब शुक्र वाला है, मूड स्विंग की प्रॉब्लम्स को बताती है, और यहाँ पे कुछ डिस्ट्रैक्शंस के लाइन जरूर है। और, और नेगेटिविटी अगर मैं देखूँ तो आपके सीमियन लाइंस पर, इनके हाथ पर सीमियन लाइन्स है, कुछ यवा आकृति अवस्थित है, जो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा तनाव को बताते, कुछ माइंड रेखा पर दिक्कत, तो ये नेगेटिविटी भी है। जुपिटर तो इनका ठीक है, बहुत गड़बड़ भी नहीं, बहुत अच्छा भी नहीं है, तो परस्पर नेगेटिविटी भी इनके हाथ पर है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इनके हाथ पर नेगेटिविटी नहीं है, इनके हाथ पर डेफिनेटली नेगेटिविटी और बहुत ज़्यादा है, और बहुत ज़्यादा है, जिस केस में आपको बड़े पद की प्राप्ति तो नहीं होगी, लेकिन इतना श्योर है कि जैसी आपकी सूर्य रेखा और जैसी आपकी भाग्य रेखा की अवस्था है, आपको नौकरी मिलेगी। लेकिन हाँ, इस राहु रेखा आपको ऑब्स्टेकल दे सकता है, परेशान कर सकता है, मन में नाना प्रकार के द्वंद्व आ सकते हैं, कंसंट्रेशन इश्यूज रह सकता है। आखिर लोगों को सफलता क्यों नहीं मिलेगी, आखिर इसकी क्या मेजर वजह हो सकती है? वही वाली बात है, मन में द्वंद्व, मन में दुविधाएं, मन में असमंजस की स्थिति, इन सब प्रकार की चीज़ें अगर चलते रहेगी तो आपको सफलता कहाँ से मिलेगी? तो वो वाली स्थिति के योग आपके हथेली मुझे कंप्लीटली बता रही है, उस प्रकार की समस्या आपके हथेली मुझे कंप्लीटली दिखा रही है, इसमें बिल्कुल भी संदेह नहीं है। जहां पर से आप थोड़े इंट्रोवर्ट हो सकते हैं, आप लोगों से कम बातचीत करना पसंद करेंगे, कंसंट्रेशन इश्यूज के योग बन सकते हैं। इस प्रकार की सारी समस्याओं को ये अवस्था जरूर बताती और दिखाती है। खैर कोई बात नहीं, मैं आगे विचार करता हूँ और भी चीज़ें क्या है आपके हथेली पर कैसी है वो मैं देखता हूँ। अब ये नेगेटिव और पॉजिटिव बात हो गई, अभी इनके प्रश्न पर चलूंगा। तो इनके प्रश्न थे कि ये अपनी ज़िंदगी पर उच्च सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी पर बड़ा कार्य करना चाहते हैं। हमारे जितने युवागण हैं, कोई भी अपनी ज़िंदगी पर बड़ा कार्य तो करना जरूर चाहेंगे, कोई भी उच्च सफलता प्राप्त करना जरूर चाहेंगे, इसमें बिल्कुल संदेह नहीं है।
तो इनकी हथेली पर ना नेगेटिविटी है, तो इसका उपाय और निराकरण करने की आवश्यकता है। महज 21 वर्ष की आयु है, अगर आप आज निराकरण नहीं करेंगे तो कब करेंगे? उसके लिए आप बिल्कुल भी चिंता ना करें। जो भी बेहतर रेमेडी सजेस्ट होगा वो मैं आपको अपने तरफ से कर दूंगा। उपरांत, इसके उपरांत आप रोजाना सूर्य को जल दें। जितनी भी नेगेटिविटी आपके सूर्य के आसपास दिख रही है, जितनी भी नेगेटिविटी है हॉरिजॉन्टल रेखाओं को लेके, कट्स को लेके और विपरीत कंडीशंस को लेके, वो सारी खत्म हो जाएगी। तो रोजाना रोज सुबह आपको सूर्य को जल देना, ये आपके लिए कंपलसरी है। इसके उपरांत आपकी जीवन रेखा पर काफ़ी ज़्यादा राहु रेखा दिख रही है, तो जब जीवन रेखा पर काफ़ी राहु रेखा दिखे तो ये भी एक प्रकार की समस्याओं को बताती है, ऑब्स्टेकल। राहु रेखा का कार्य है जिंदगी पर ऑब्स्टेकल को देना, जिंदगी पर समस्याओं को देना। जातक आगे बढ़े, जातक आगे प्रेरित हो किसी कार्य को करने हेतु, लेकिन किसी कारणवश अगर ऑब्स्टेकल आ जाए तो वो भी एक प्रकार की समस्या होती है। तो उस प्रकार की सारी समस्याओं को राहु रेखा देता है। तो इसके लिए आपको बेहतर उपाय मैं सजेस्ट कर देता हूँ। महज इक्कीस वर्ष की आयु है, ध्यान रखते हुए आप रोजाना शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, ओम नमः शिवाय कह के महादेव की पूजा करें। कहते हैं अगर महादेव की दृष्टि किसी व्यक्ति पर पड़ जाए, कितना ही दुष्परिणाम राहु और केतु का आपकी ज़िंदगी पर आना हो, कितना ही दुष्परिणाम आपकी ज़िंदगी पर राहु केतु का आना हो, वो नहीं आएगा। इस बात को गहराई पूर्वक समझे, बिल्कुल भी मजाक ना ले, बिल्कुल भी मजाक में इस बात को ना समझे कि गुरुजी ने बस कह दिया बात खत्म। ये एक सौ टके की बात है, ये एक लाख से ऊपर का सजेशन है आपके लिए। अगर आपने कर लिया तो आपकी ज़िंदगी पर चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, आपकी ज़िंदगी पर चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएंगी। राहु रेखा के संदर्भ में जातक नाना प्रकार की समस्याओं से ग्रसित रहते हैं, जिसमें स्वास्थ्य की प्रॉब्लम, जिसमें आपके फाइनेंशियल लॉस, जिसमें जॉब ना मिलना, जिसमें अच्छे एजुकेशन, अच्छी क्वालिफिकेशन होने के बावजूद आप घर पर बैठ के बस रोटी तोड़ रहे होते हैं। इस प्रकार की सारी समस्याओं को, हेल्थ की विशेषतम प्रॉब्लम्स को जो राहु रेखा दर्शाती है, सारी समस्याओं को राहु रेखा देता है। तो आपको जो उपाय मैं बता रहा हूँ, महादेव की पूजा करने हेतु, क्योंकि राहु और केतु भयभीत होते हैं महादेव से, महादेव के आगे उनके एक ना चली है। तो अगर आप महादेव की आराधना करेंगे तो स्वयं महाकाल जब आपका साथ होंगे, स्वयं महाकाल की जब आपके ऊपर दया दृष्टि होगी, तो आपका कोई राहु और केतु कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। ये मैं गहराई पूर्वक कह रहा हूं। तो आप जरूर राहु रेखा के लिए ये उपाय करें। तो ये हो गई दो चीज़ें। अभी इनके जीवन रेखा से और भी चीज़ों को मैं क्लियर कर देता हूँ। बाकी कुछ विशेषतम प्रश्न है नहीं इनके। जो एक दैनिक प्रश्न होता है, जो एक नॉर्मल प्रश्न होता है इस एज के व्यक्तियों के लिए, वही इनका क्वेश्चन है। तो अभी इनके आगे के जो इनके जो भी क्वेरीज वगैरह हैं, जो भी इनके मन में द्वंद्व सी बनी होगी, वो मैं दूर कर देता हूँ। कब किस एज में क्या कैसी समस्याएं हैं, क्या तरक्की है। देखो, बचपन से थोड़ी प्रोग्रेस लाइन तो थी, तो ज़िंदगी पर कुछ कुछ बदलाव या मेजर बदलाव को ये बता रही थी, ज़िंदगी पर तरक्की को बता रही थी।
तकलीफ तो वैसे होता है क्योंकि हाथ पर राहु रेखा भी है, तो ये खास करके थोड़ी प्रॉब्लम्स को तो बताती ही है, जहां पर से जातक की ज़िंदगी में थोड़ी समस्याएं देखने को मिलती है बचपन में भी, लेकिन फिर भी समय निकल जाता है। एक दिक्कत यहाँ भी था उन्नीस वर्ष में, बाकी एक तरक्की का योग इक्कीस वर्ष में थी। कहते हैं ना कि कोई कोई ऐसा दर्द होता है ना जो आपके पूरी ज़िंदगी आपको झेलना होता है, समझिएगा मेरी बात को, और फिर आप उस दर्द के यूज टू हो जाते हैं। अगर आपका कभी कोई सर दर्द नहीं किया है और आपको अचानक सर दर्द हो जाए, चाहे वो थोड़ा ही क्यों ना हो, तो आप थोड़ा सा बेचैन हो जाएंगे। और वही सर दर्द आपको लगातार झेलना पड़े, हर साल झेलना पड़े, हर महीने झेलना पड़े, तो आप उसके यूज टू हो जाएंगे। इसका कहने का अर्थ क्या है? कहने का अर्थ ये है कि आप अगर राहु रेखा आपके हाथ पर जरूरत से ज़्यादा हो, जैसे इनके हाथ पर है, अगर पर एजेस में निकालो तो वो संभव नहीं है, तो इस दर्द के ये यूज टू हो जाते हैं। जो छोटी छोटी राहु रेखा है ना, तो हल्की हल्की प्रॉब्लम्स आती है, उसके ये यूज टू हो जाते हैं। जैसे कि जैसे इनका भाग्य रेखा बहुत सक्रिय है इनके हाथ पर, तो कहीं ना कहीं भाग्य रेखा सपोर्ट कर रहा है और ये व्यक्ति को उस प्रकार की कामयाबी नहीं मिलती है, लेकिन इनका माइंड सेट हो जाता है कि मुझे बचपन से ही वैसा कोई कामयाबी नहीं मिला है, अगर नॉर्मल भी काम हो तो मैं कर लूँगा। ज़्यादा महत्वाकांक्षी ये लोग नहीं रहते हैं, इन लोग को पता होता है कि मुझे इतनी ही मिलेगी। समझ गए ना बात को? तो कहने का अर्थ ये है कि अगर किसी व्यक्ति का, अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर बहुत ही अच्छी प्रगति की रेखा तीस वर्ष तक है, मतलब तीस वर्ष तक वो करोड़पति बन सकता है, और तीस वर्ष से लेकर चौंतीस वर्ष के बीच में राहु रेखा है जिसमें उसको तकलीफ होगा, तो वो व्यक्ति परेशान हो जाएगा। अगर जो कोई व्यक्ति बचपन से ही राहु रेखा के फल को, दुष्परिणाम को देखता आया है कि जितना वह डिजर्व करता है उस हिसाब से उसको कामयाबी नहीं मिलती, तो वो व्यक्ति यूज टू हो जाता है। यही बात है। तो इसलिए इनके राहु रेखा का दुष्परिणाम को मैं कंसिडर नहीं करूंगा, क्योंकि हर साल है कहीं ना कहीं हल्की हल्की समस्या या फिर जो डिजर्विंग होता है उस प्रकार से कामयाबी को नहीं बता रही है, तो ये कॉमन है इनके लिए। तो इस बात को आप समझ पा रहे होंगे। हाँ, मैं विचार करूंगा उस राहु रेखा पर जो ज़्यादा डार्क है, जो ज़्यादा तकलीफ देगी। अब इसी तकलीफों में एक तकलीफ बढ़ जाए तो वो ज़्यादा तकलीफ बताती है। अब जैसे इनका इक्कीस वर्ष में तरक्की था तो मैं तरक्की ही समझूंगा, राहु रेखा को भूल जाओ, मैंने आपको क्लैरिटी के साथ समझाया। तेईस वर्ष में तरक्की है, फिर आपके लगभग पच्चीस वर्ष में इस, इस एज तक आपकी सेटलमेंट हो जाएगी। सत्ताईस में एक बड़ी दिक्कत है, इकतीस में बड़ी दिक्कत है, फिर तैंतीस में एक तरक्की है। राहु रेखा छोटी छोटी है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर लगभग एक आपकी देख लो इकतालीस में तरक्की है, पैंतालीस में तरक्की का योग है, फिर सैंतालीस में, अड़तालीस में एक दिक्कत है। जीवन रेखा बढ़िया, अड़तालीस के बाद राहु रेखा नहीं है, मान लो नहीं है क्योंकि कोई बहुत विजिबिलिटी के साथ नहीं है। और एक बावन में तरक्की है, उसके बाद भी lifeline काफ़ी अच्छी है, बहुत ज़बरदस्त है। कुछ ट्रायंगल्स है जो जीवन के लास्ट में तरक्की को बता रही है, मतलब आपका जॉब नौकरी हो जाएगा। और अब इनके हाथ पर इतनी राहु रेखा थी, लेकिन जब मैंने इसको बहुत गहराई पूर्वक देखा और समझाने का कोशिश किया तो मुझे वही तीन चार जगह दिखी। जो एज मैंने कंसिडर कर लिया है उसको आप ध्यान में जरूर रखें।
तो ये तो हो गई इनकी बात क्वेश्चन जीवन रेखा को लेके। और मैंने कह दिया है पच्चीस वर्ष तक आपकी ज़िंदगी में सेटलमेंट के योग है, सरकारी नौकरी भी लग सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, सरकारी नौकरी भी लग सकती है। बस आप प्रयास जो कर रहे हैं इस प्रयास में और स्ट्रेंथ लाइए, इस प्रयास को और अच्छे से करें, आपके लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स नहीं आनी है। तो ये तो हो गई इनकी पॉजिटिव, नेगेटिव और इनके महत्वपूर्ण सवाल। अभी इनका तरीका हम जन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखे, समझें। ये इनका दूसरा पिक है। ये आ गया स्क्वायर स्पाम। प्लैनेट्स बहुत ही अच्छे भी नहीं, बहुत ख़राब भी नहीं, नॉर्मल है, ठीक ठाक कंडीशंस में है। जहाँ पर से राज्यों कारक अवस्था तो है, कंफर्टेबल लाइफ तो रहती है इस अवस्था में। गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से ज़िंदगी पर धन आता है, इस बात का ये परिचय करा रहा है। गुलाबी हथेली इसी बात का परिचय कराती है किसी व्यक्ति के हथेली पर। एक ज़बरदस्त थंब है, तो एक ज़बरदस्त इच्छा शक्ति है, यह आकृति जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। कुछ हल्के फल्के कमजोरी के योग थे, बाकी इच्छा शक्ति प्रबल है। डिजायर्स बड़े अच्छे हैं, काफ़ी महत्वाकांक्षी हैं आप, और बढ़िया थंब है तो बढ़िया व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। ऐसे व्यक्ति का शानदार जानदार व्यक्तित्व होता है, किसी के समक्ष झुकने वाली पर्सनैलिटी बिल्कुल भी नहीं होती है। इसके उपरांत समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी व्यक्ति, बहुत समझदार है, थोड़े इंट्रोवर्ट जरूर हैं। ऐसे व्यक्ति सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं करते हैं। उसके उपरांत अगर मैं देखूँ तो बृहस्पति फिंगर लंबी है, सन की बड़ी है, तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति सन की बड़ी हिम्मती है और ये और ये अटैचमेंट है, तो कहीं ना कहीं आप टैलेंटेड तो है ही, बुद्ध फिंगर लंबी है तो कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन के वाइज प्रबल होते हैं। फिंगर लंबे कर अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छे स्ट्रेंथ का परिचय तो ये कराती ही कराती है। ज़्यादा समझदार प्रवृत्ति के हैं। अभी मैं अगर प्लैनेट्स पे बात कर लूँ तो जुपिटर में थोड़ी यश प्राप्ति में कमी, इंट्रोवर्ट तो आप हैं ही, थोड़ा सा ये लाइन जो ना परोपकारी है सब के लिए करना चाहते हैं आप, लेकिन थोड़ा इंट्रोवर्ट है, कुछ ट्राइंगल्स है जो बत्तीस वर्ष तक जिंदगी में सेटलमेंट, लेकिन जब तक आप इंट्रोवर्ट रहेगा तब तक तरक्की कैसे पाएंगे। स्क्वायर है, बत्तीस वर्ष के बाद अच्छी जिंदगी रहती है। जुपिटर वैसे ठीक है, जहाँ से ये दार्शनिक सोच के व्यक्ति होते हैं। और सीमियन लाइन्स है, इमोशनल तो है ही, थोड़ा सा यवा आकृति है जो कि वही वाली बात है, थोड़े स्ट्रेस भी लाइफ में रही है तो स्ट्रेसफुल थोड़ी ज़िंदगी रह सकती है, या कह लो आप यूज टू हो जाएंगे, क्योंकि राहु रेखा भी आपके हाथ पर है, तो इसके दुष्परिणाम आपके केस में आपको समझ में नहीं आएगा, परिणाम तो आ ही रहा है, दुष्परिणाम तो आ ही रहा है। आपके ट्रायंगल्स और नेगेटिविटी को दूर कर रही है, बहुत हद तक बचाव करेगी। भाग्य रेखा समान नहीं है आपकी, बहुत अद्भुत है। ये भी कुछ डिस्ट्रैक्शंस के लाइन थे कंप्लीटली डिस्टर्ब शुक्र वाले के ही ब्रांचेस थे ये सारे। यहाँ से दबाव व्यक्ति मेहनती तो है, बाकी भाग्य रेखा मैं देख रहा हूँ ठीक ठाक है, बहुत खराब भी नहीं, बहुत अच्छी भी नहीं, ठीक है, इसको मैं बहुत अच्छा नहीं मानूंगा। और डिस्टर्ब शुक्र वाला है, मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को बताता है, चूंकि जब भाग्य रेखा पर ज़्यादा कट्स हो जाए तो ये बहुत ही अच्छी नहीं रह जाते, इसके परिणाम बढ़ जाते हैं। वैसे सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग एक क्लर्क लेवल की नौकरी आपको मिल सकती है। लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया है, जातक समझदार तो है, बाकी स्टार है तो टैलेंटेड भी है, गुणी अपने गुण को समझ के आगे बढ़ना है। सूर्य रेखा बिल्कुल सामान्य नहीं है, बहुत अद्भुत है, ये आपको उच्च स्तरीय सम्मान दिलाएगी। बस वही बात है, नेगेटिविटी ज़्यादा है तो उच्च स्तरीय सम्मान को आप थोड़ा निम्न स्तर में कर दो जहां पर तरक्की दिलाएगी।
और कुछ इंट्रोवर्ट के योग यो भी, ये भी है, और डिस्ट्रैक्शंस के योग थे, थोड़े दिमाग तो तेज़ है आपका, सनमर के अच्छा बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। सूर्य रेखा ये भी देख लो आप, सूर्य रेखा में देखा जाए, मैं ढूंढ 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 रहा हूँ तो बढ़िया व्यवस्था है, कुछ प्रॉपर्टी का योग भी लगभग छत्तीस वर्ष के आयु के बाद डेवलप्ड है। मंगल दोनों ठीक ठाक है, बहुत अच्छा भी नहीं बहुत खराब भी नहीं। हाँ, थोड़ा सा स्वास्थ्य का केयर करें आप, हेल्थ का प्रॉपर केयर करें, दोस्तों से दूर रहे, वैसे दूर होने के ही योग इंट्रोवर्ट तो आप हैं ही। घर से दूर की उन्नति बता रही है तो मैं भी आपका घर से दूर का यात्रा हो, ये सब यात्रा की रेखा है जो आपके हाथ पर है, थोड़ी यात्राओं को ये बताती है और समझाती है, ये एक बुद्ध रेखा है। बिजनेस तो आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि इंट्रोवर्ट व्यक्ति कैसे व्यापार करे, कैसे लोगों के सामने जाके कोई बात को रख पाएंगे, तो वो एक दिक्कत है। बाद बाकी भाग्य रेखा अगर मैं देखूँ तो काफ़ी विजिबिलिटी के साथ है और बुद्ध रेखा भी ठीक ठाक है, बहुत ख़राब अभी तो मैं नहीं मानूंगा इसको, बहुत अच्छा भी नहीं मानूंगा, ठीक है। ये एक भाग्य रेखा के ब्रांचेस, सारे भाग्य रेखा के ब्रांचेस है, तो ये नेगेटिविटी को बहुत हद तक कम कर रही है, पॉजिटिविटी नेगेटिविटी को कम करने में बैलेंस्ड करती है। ये सब भी कुछ यात्रा के योग है जो महज पचपन वर्ष की आयु के बाद से बने हुए हैं। जीवन रेखा काफ़ी अच्छी है और कोई बस राहु रेखा है तो यही एक थोड़ी गड़बड़ी है, लेकिन इसके मतलब को मैंने गहराई पूर्वक बता ही दिया है। मंगल रेखा बड़ी स्पष्ट है, मंगल रेखा दिख रही है मुझे, लग्जरी की लाइन है, वो नॉर्मल स्तर मिलेगा, जो कि शुक्र भी मनी मैनेजमेंट के योग को बता रहा है, जो कि ठीक ठाक मुझे दिख रहा है, पैसा तो कमा लोगे, बस थोड़ा सा पारिवारिक स्ट्रेस रहता है, फैमिली स्ट्रेस का योग भी आपके हाथ पर बहुत ज़्यादा है। सोचने की प्रॉब्लम भी है आपको, इंट्रोवर्ट व्यक्ति अगर ज़्यादा सोचने लगे ना तो ये इनके लिए बीमारी का घर बन जाता है, तो ज़्यादा मत सोचो। कुछ प्रॉपर्टी का योग भी बने हैं, काम करने पर ज़्यादा बिलीव करो और कभी ना कभी तो लोगों से आपको जुड़ के कार्य करना ही है ना, तो आज से ही क्यों ना, तो अपने इंट्रोवर्ट नेचर को छोड़ के आप आगे बढ़े और कोशिश करें ज़िंदगी पर बड़ा मुकाम हासिल करें अपने दम पर। तो ये था इनका का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर सब्सक्राइब कर दे। आप व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखाना चाहते हैं और सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।